हलो फ्रेंग जैसी किष्णा आप सब कैसे हो आप सब अच्छे होगे मैं हूँ आपकी नेहा राजिस्थानी रसुइविद नेहा ब्लॉक्स में आपका स्वागत है आज हम मनाएंगे राजिस्थानी लैसुनी पंचमेल दाल वह भी हमारी स्टैल में तो वीडियो देखनी से अगर आप हमारी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रैस करना ना भूले ऐसी न्यू न्यू रैस्पी देखने के लिए तो आईए हम बनाते हैं पंचमेल डाल तो हमने हाँ पर पांच तरह की डाल ली है तो हमने या बाव लिया और हमने लिया हाँ प और हम डालेंगे इसमें 1 4 कफ मूंग की डुली हुई दाल और हम डालेंगे 1 4 कफ का आदा कफ हमें मूंग की छिकल वाली दाल लेनी है हमें आदा कफी लेनी है और आप हम डालिंगे इसमें वनपूर्थ कप चनी की दाल तो इन सभी दालों को हमें मिक्स कर लिना है और इसको पानी डाल के हमें चार से पांच बार धो लिना है अच्छे से इसका पावडर निकल जाए दालों का तो यहां पर हमने दाल को अच्छी से धोली आया तो हम इस पर डालेंगे पानी और पानी डाल कर हम इसे एक घंटे के लिए सोख होने के लिए रख देंगे जिसे दाल अच्छी से भीग जाए तो यहां पर एक घंटा हो गया है और दाल हमारे हो गई है तो हम इसका पानी निकाल लेंगे और हमने पानी डाल का निकाल लिया तो हम इसी एक कुकर में डाल लेंगे तो यहां पर हमने दाल कोकर में ब्लाव तो रहीं तूआ घ्री नमक अपनी टेश्ट क क्या मेवेँ आकार या जयादा कर सकते हैं देल गलास पानी पानी रहें ज्यादा नहीं डालना है इसाइड गलास पानी राली जै दाल जिससे अच्छे से डूप जाए और इसको मिक्स करने के बाद हम इसका धक्का लगा के गैस पे रख देंगे तीन से चार सीटी आने तक अगर आपके कुकर में सीटी देड से आती है तो आप दो ही सीटी लीजिए अगर कुकर में जल्दी सीटी आती है तो चार से पांच सीटी ले लेनी है तो यहाँ पर हमारी दाल हो गई है दाल इकदम घूर गई है तो अब हम करते हैं तड़की की त तो गैस पर हमने कडाई रख लिया है गैस का फ्लेम हमने विल्कुल लो रखा और हमने इसमें एक बड़ी चम्मश तेल डाल लिया है तो तेल गरम हो गया है आपर तो अब हम डालिंगे इसमें एक चुटकी हींग करे 快 करें और हम डालेंगे इसमें दो लाल मिर्ज सुख अगिवी और हम डालिंगे इसमें चार सी पांगे लोगे और हम तेल में वीए क à can अगर हम डालेंगे हापर आदी चम्मश जीरा थीया औरु इसको भी हम मिक्स कर लेंगे तेल में और आप डालेंगे इसमें लहसंन बारी कट के हुआ में पांट से छे लहसंन की कर लिया ली उसको भी हम फ्राय कर लेंगे तेल में तो आप डालेंगे अध्रक बारी कट के हुआ तो यहां पर सभी चीजे अच्छे से फ्राय हो गए तो आप हम डालेंगे मसाले हमनी लिये एक चम्माज लाल मीच पाउडर और इसको हम तेल में अच्छे से बूंद लेंगे और हम डालेंगे बारी कट कुया टामाटर अब हम डालेंगे इसमें एक चम्माज धनिया पाउडर और इसको भी हम अच्छी सी मिक्स कर लेंगे मसालू में और अब हम डालेंगे नमक नमक हम आधी चम्माची डालेंगे क्योंकि हमने डाल में भी नमक डाला है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा कर सकते नमक को बाहिं टेदे क्तिंगी सावलों या अट कर लेंगे कि अब हम डालोडर लेक्शन अब हम डिलडने की डाल थे नो कि मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम अब हम हाई कर लेंगे जब तक इसमें बॉइल नहीं आती है दाल में अगर आपको आपकी दाल गाड़ी लगती है तो आप उसमें गरम पानी करके डाल सकते हैं थंडा पानी उपर से नहीं डालें तो आप हम डालेंगे इसमें आदी चमाज गरम मसाला पावडर और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अब हम डालेंगे बारीक कट हुई हरी मिर्च और बारीक कट के हुआ धनिया और इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे और गैस को आफ कर लेंगे क्योंकि दाल हमारी बिल्कुल रेडिया और इसको हम किसी बावल में सर्फ कर लेंगे तो यहाँ पर हमें डाल को नि hoping निकाल लिया है इस तरीकी से और धार माली तॉ हम उपर से डाली तेल दाल के लिए तो दाल केरिक लिए मासाले वाला थेल गा सबंशी इक गार्डिश कर लिए तो यह जान राद है अगर आपको यह आपको लाइक हैं तो लांड शेटर सब्सक तेंक तेंक्यू एंजेशी किसना अबसा बीकू